हेलो अब्रीवन कैसे हो आप सब एक बाद पूना हाँ स्वागत है आप सभी का हमारे अपनी यूटुब चैनल से यू कोचिंग क्लासेश पर उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सभी मास्त होंगे बेतर होंगे आप सभी की पढ़ाई बेचेस चल रही होगी बोड एक्जाम के लिए देखी यहाँ पे हम आपको लोगों समने इंप्रोटेंट कोश्चन लेकर आए हैं और आज के इस वीडियो में हम सही जोडी वाले प्रशन देखेंगे तो कई सारे यहाँ पे हम 5-6 सेट करने वाले हैं पूरा का पूरा जिन में से काफी इंप्रोटे करते हैं पहला छो सेटे हैं इसको के त्यार करते हैं इसमेंें देखें क्या दिया गया इम्नी ओन इधार opposite side में आपको ढून है Mnion का क्या हो सकता है Mnion है, blasto, spore है, kutta है, उभैचार और एक जनकी जनन तो सबसे पहले तो आपको देखना है Mnion तो Mnion जो है क्या करती है यह मुकुरूब से भूरी जिलिया होती है एक प्रकार की जो की आघातों से सुरक्षा करती है तो आपको यहाँ पर क्या करना है जो Mnion है, यानि पहले का क्या हो जाएगा E-Number तो पहले का हो गया E-Number E-Number का क्या हो गया, पहला मतलब पहले का काम क्या है, आघातों से सुरक्षा चलिए इसके बाद दूसरा है ब्लास्टोइस्पोर तो जो ब्लास्टोइस्पोर है ये गैस्टूला वस्ता में बनते हैं तो ये दूसरे का हो जाएगा दूसरे का A हो जाएगा मतलब ब्लास्टोइस्पोर का क्या हो गया गैस्टूला में फिर देखिए कुट्ता में जो होता है ये मद चक्र होता है कुट्ता में कौन से चक्र होता है कुट्ता में मद चक्र पाय जाता है तो तीसरे कहो जाएगा बी नमबर तीसरे कहो गया बी नमबर है तो मद चक्र हो गया फिर देखिए उभायचर तो उभायचर को आपको याद है कि इंप है चर यानि की एंफिब आंस में सदायव आह निसेचन होता है कैसा निसेचन होता है ये वह texts सु झाटिक य।म यानि याने देखिए आपको याद रखना है एक जनकी जनन ऩो एक जनकी जनन मतलब आलेंग्यक जनन तो और लेंग जन गैन ब्लास्टो इस्पोर गैस्ट विलावस्था में बनते हो एकुत्ता जो होता है इसमें मद चक्र याने की अस्ट्रिस सैक्ल पाया जाता है और उभय चर जो है इनमें बाहनी सेचन होता है चलिए इसके पाद दूसरा सेट तयार करते हैं सही जोडी का तो दूसरे सेट में आप को ध्यान देना है कि दिया गया है गर्भासी नलिका, लेडिंग कोसिकाएं, सुक्रिजन नलिकाएं, एक्रोसओम और कार्पस लिटियम तो चलिये पहले रखते हैं पहले का क्या हो जाएगा देखिए गर्भासी नलिका का हो जाएगा बेसिकरी फैलोपियन नलिका यहाँ पे गर्भासी नलिका का संबंद किसमें से होगा फैलोपियन नलिका का तो पहले का हो जाएगा ए नमबर फिर इसके बाद देखिए दूसरा क्या है लेडिंग कोशिका इंडिंडिंग Sam Gac hemgap और मतलब दूसरे का हो जाएगा स्ञाइगा और और पिर पाझवार। कारपस लूटियम का हो जाएगा यहाँ पर प्रोजेस्टिरान तो यहाँ पर कारपस लूटियम पाचवे का हो जाएगा डिनमबर तो यह आपको दूसरा सेट भी आपका कम्प्लीट हो गया अब इसके बाद करना है आपको तीसरा सेट कम्प्लीट तो तीसरे सेट में आप द आबरत बीजी पादप पौधेश्वा युगमक और पेरीकार्व तो देखें दूई निसेचन आपको याद अखना है कि सदय आबरत बीजी पाधों का ही महत्वपूनल अच्छन है तो यहाँ पर दूई निसेचन का हो जाएगा आबरत बीजी पादप यानि पहले का हो तो जाइगोट आपका जो होता है जाइगोट बाद में किस में बदल जाता है भूण में बदल जाता है क्योंकि जाइगोट से बीज तो बनेगा नहीं इसलिए आपको याद रखना है कि जाइगोट किस में बदल जाता है भूण में बदल जाता है तो दूसरे का हो तीसरे का, बीजांड का क्या हो जाएगा, तीसरे का क्या हो गया, ए हो गया, फिर चौथा नंबर है अंडासय भित्ती, तो अंडासय की जो भित्ती होती है, वो बेसिकली पेरिकार्प, पेरिकार्प यहां पे अंडासय की एक भित्ती है, क्यों कि अंडासय की भित्ती से पेर परचवा जो वचा है अनुन्मीलिय पराग्णी पुस्पका हो जाएगा सवयुगमक इसका क्या हो जाएगा सवयुगमक तो पाचवे हो जाएगा यहांपे D नम्बर तो इस प्रकार से तीसरा सेट भी हमारा कंप्लीट हो चुका है इसके बाद देखिए अगला प्रश्ण है अन्ताह गर्भासी युक्ति, अब देखिए चौथा सेट हम complete करेंगे यहाँ पर तो चौथा सेट है अन्ताह गर्भासी युक्तियां, फिर इसके बाद है बंदिता करण, इसके बाद है सिफलिस, यौन संचरित रोग और प्रेरित गर्भ पात तो इसमें आप पाएंगे सबसे पहले जो अन्ता गर्भासी युक्तियां इसमें देखे क्या हो सकता है ट्यूबेक टोमी, रजित रोग, MTP, कॉपर T और ट्रेपी निवा पहली डम तो देखिए अंतागर्भासी युक्तियां में मुख्रूब से कापर्टी आ जाएगा कापर्टी जो है ये अंतागर्भासी युक्तियां क्योंकि इस युक्ति को गर्भासे के अंदर जो है स्थापित किया जाएगा तो पहले का हो जाएगा आपको याद रखना है पहले का हो जाएगा डी नमबर तो अंतागर्भासी युक्ति का क्या हो जाएगा कापर्टी आपको कर लेना है फिर बंधेता करण में आपको देखना है बंधेता करण का संबंध किसे है ट्यूब एक्टोमी से क्योंकि ट्यू दूसरे का हो जाएगा, बंदेता करन का हो जाएगा, ट्यूबेक्टोमी, तो दूसरे का हो गया, ए नमबर, फिर सिफलिस, सिफलिस रोग जो है, ट्रेपी नुमा पहली डम द्वारा होता है, तो तीसरे का हो जाएगा, ए नमबर, काउन सा हो जाएगा, तीसरे का ए नमबर हो प्रेग्रेंसी तो पाच वे कहो गए आपका सी नंबर तो चाउथा सेट हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है अब इसके बाद देखिए अगला जो नंबर है अगला सेट है यहाँ पर सई जो डिक है चलिए एक साइड देखते एक साइड आप ऐसा भी मान सकते हैं सभी मे जो है भूर्ण पोस्ट जो है आपको पता है कैसा होता है त्री गुरित होता है अर्था ट्रिप्लोइड होता है तो त्री गुरित किसका हो गया भाया तीसरे नंबर का तीसरे का ए नंबर हो गया आपका भूर्ण पोस्ट हो गया त्री गुरित फिर गोनेरिया रोग का संबं सा है मधुमक्षी तो ये हो गया पाचवे का क्या हो गया आपका D नमबर यानि मधुमक्षी फिर देखिए बीजांड बीजांड से किसका निर्मार होता है बीज का तो दूसरे का हो गया आपका ये बीज हो complete कराएं हैं इसी प्रकार सही जोड़ी की हम आपको 2-3 और वीडियो provide कराएंगे जिनमें आपको पूरे के पूरी तरे से सही जोड़ी आपको complete कराएंगे जो कि आपके paper के point आप दो से काप important है कम से कम 5-6 नंबर आपके सही जोड़ी के भी आने हैं इसके पहले भी हमने बस्तु निष्ट प्रशनों की कई सारी सीरीज करा दिये अभी तक आप यदि नहीं देखें तो अप प्ले लिस्ट में जा करके देख सकते हैं मिलते हैं दोस्तों निष्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद बंदे मात्रम